दरमवीर बग्गा ने हर साल की तरह इस साल भी किया दरमवीर बग्गा ने आज पिर जिले में अपने करम से पहचाने जाते हैं धरमवीर बग्गा भोजन बैंक भी चलाते हैं धरमवीर बग्गा ने एक नेकी की दिवार भी खड़ी की है जिसको जरूरत मंदों के लिए कपड़े भी तंगे होते हैं जिसको जरूरत होती है वरात के अंधेरे में ले जा सकता है दरमवीर बग्गा नावार इस लाज को कफन दफन शम्शान पर पूर्द शिद्धान जली भी देते हैं जिसमें अभी तक 15 बार ये सेवाएं हो चुकी है और अपकी बार ये 15 बेटियों की शादियां हो रही हैं जिसमें किसी की मा नहीं है, किसी के पिताजी नहीं है, किसी कोई अपंग है, कोई अतना लाचार है कि किसी चीज की विवस्था नहीं कर सकता है हम बहुत सौभाग शाली है, हमारा बहुत ही सौभाग है हमारा और हमारी टीम का कि इश्वर ने ये सेवा हमको सौपी है बहुत ही अच्छा लगता है, मन को बड़ी शान्ती मिलती है जब इस तरह के कामों को करने का उसर मिलता है कन्या भून हत्या को रोखने के लिए बेटियों बचाओं अख्यान को मजबूती देने के लिए ये सेवाई निरंतर करी जाए सन 2003 से ये कार्मा शुरू हुआ था और आज ये लंबा अफकर के बहुत ही बड़ा हो गया है मैं इन सेवाउं के साथ साथ लावरिश लाशों का अंतिम संस्कार होजन बैंक, नेकी की दिवार इन सारी सेवाउग करता है आप सब से आज आए आगंतिमों से उम्मीद करता हूँ कि आप सब हमको इसतने आशिरवाद देंगे कि जब तक हम जीवित रहें तब तक ये सारी सेवाई हमसे इश्वा लिता रहे दान कर चुका हूँ कि मेरी जो डेव बॉडी है मेरे मरने के बाद जो भी जुरतमंद है उस सारे जुरतमंदों को दे दी जाए आज मेरी पत्नी ने भी अपनी नेत्रों का दान किया है 26 जनवरी के मौके पर जो हमारे देश का रास्टी पर है इस पर ये सारी सेमाई करने का उसर मिल रहा है धन्यवाद